इमाचल प्रदेश विधान स्वभा चुनाओ को लेकर सभी पार्टियों ने प्रचार प्रशार तेज कर दिया है। इसी बीच कॉंग्रेस राजसभा सांसद रणदीप सुर्जेवाला ने A&B News से खास बातचीत की है। खास बातचीत में रणदीप सुर्जेवाला ने क्या कुछ कहा है आईए आपको सुनाते हैं। बाजप्पाई बेरोजगारी का रिवाज बदलेगा। भाजप्पाई लूट और जूट का रिवाज बदलेगा। और भाजप्पा का राजबी बदलेगा। बीजेपी ने एक बड़ा कार्ड खेला है हिमाचल चुनाओं में। सीवल यूनिफोर्म कौड उसको लाने की बात कर रही है। जबकि ज्यादतर लोग हिंदू है। कॉंग्रेस कैसे देखती है। क्या स्टैंड है। भाजप्पा लटकाऊ और जटकाऊ पार्टी है। ये लटकाते हैं, जटकाते हैं, जूट बोलते हैं, प्रपंच करते हैं, आडंबर करते हैं और हर मुद्दे को भटकाते हैं। तो ये लटकाना भटकाना जटकाना इससे अब लोग ठक चुके हैं क्योंकि जुमलों की सच्चाई सामने हैं ये केवल भटकाएंगे ताकि कोई इनसे ये ना पूछे कि आपने एक के बाद एक के बाद एक युवाउं से लोगों से भृष्टाचार के स्कैंडल्स का पूछे के पूलिस की भरती में आठ लाक में इमाचल में बच्चों की नौकरियां और पेपर क्यों विके, ना पूछे के प्रोफेसर की भरती में घोटाला क्यों हुआ, ना इनसे पूछा जाए के गैस का सेलेंडर चार सो से बारा सो रुपय क्यों हो गया, इनसे ने पूछ जाए कि पेट्रोल और डीजल सो रुपिया को क्यों छू रहे हैं तो ये लटकाएंगे भटकाएंगे जटकाएंगे पर सच का जबाब नहीं देंगे लोग अब जुमले बाजों का अंत करने वाले मेरा एक अंतिम सवाल है ओपियस हिमाचल में बड़ा चुनावी मुद्दा है कॉंग्रिस ने गोशना पत्तर में वादा किया है ऐसा तो नहीं कि सरकार अगर आ जाती है ये वादा वादा ही रह जाएगा बाद में इस तरह की बातें ना आएं कि आर्तिक समस्या है कमेटियें बना रही है फिर करेंगे थंडे बस्ते में तो नहीं डाल देंगे सरकार पहली कैबिनिट में होगा? तब जाकर हमने हिमाचल में बादा किया, पहली कैबिनिट की बैठक में ओल्ड पेंशन स्कीप हिमाचल में लागू होगी, यह हमारी गैरंटी है, और जो ओल्ड पेंशन स्कीम विरोधी है, सरकार जो बाहर जा रही है, वो इसलिए उल्जलूल बाते करके लोगों को बहका र रहे हैं प्रंतु वो इसमें कामियाब नहीं होने वाले लेकिन वो तो कह रहे हैं कि वीर बदर सिंग जी की सरकार के समय OPS का फैसला वापिस हुआ है आप तो एक जुम्यवार चैनल है किर्प्या करके रिकॉर्ड निकालिए आदर्णिये वाजपई जी के नेत्रितव वाली भाजपई सरकार ने All Pension Scheme को खतम किया था अंधेरे में जूट बोलकर चोर दरवाजे से निकलने वाले लोगों को कोई इलाज नहीं है उनका इलाज यही है कि वोट की चोट से उन्हें नकार आ जाए तो वोट की चोट से नकारने की बात हो रही है देखना यही होगा जनत क्या जनादेश देती है शिमला से आशी शगरवान